इस वीडियो में file क्लासिफिकेशन एंड ग्रेड के बारे में जानकारी लेंगे। जिन पॉइंट के ऊपर डिस्कशन करेंगे वो है introduction, classification of file, grade, types of grade, rough file, bastard file, second cut file, smooth file और डेड स्मूथ file के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें। इसके पहले के वीडियो में हमने एलिमेंट्स ऑफ file के बारे में जानकारी दी थी। उसमें file के कौन से कौन से एलिमेंट्स होते हैं, उनका उपयोग क्या होता है और कट ऑफ द file के बारे में जानकारी दी थी। उन दोनों वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, उसे आप ज़रूर देखिएगा। अगर आप नए हो, हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलेगा और वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अब हम जानते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ file. File एक प्रकार का कटिंग टूल है जिसका प्रयोग जॉब से सरप्लस मटेरियल हटाने के लिए किया जाता है। इसके द्वारा बहुत कम धातु काटी जा सकती है। धातु के छोटे-छोटे कणों के रूप में कटती है। File का प्रयोग करने के लिए इसे प्राय जॉब की सरफेस पर आगे पीछे चलाकर रगड़ना पड़ता है। जिस क्रिया के द्वारा file से धातु को रगड़ा जाता है उसे फाइलिंग कहते हैं। ClassificationFile, जैसे कि आप वर्कशॉप में देख रहे हो कि file अलग-अलग लंबाई में, अलग-अलग टीथ में, अलग-अलग आकार में पाए जाते हैं। तो उसका क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं इसके बारे में जानकारी लेते हैं। तो सबसे पहले है length of the file, grade of file, cut of file और सेक्शन और shape of file. इस चार तरीके से file का क्लासिफिकेशन किया जाता है। वर्कशॉप में आप देख रहे होंगे अलग लंब-, अलग लंबाई के file मिलते हैं, अलग-अलग ग्रेड होता है, अलग-अलग कट होता है, अलग-अलग आकार में मिलती है। उन सभी बाई सभी क्लासिफिकेशन के बारे में जानते हैं। सबसे पहला है लेंथ। File का साइज या लंबाई उसकी हील से पॉइंट तक की जो दूरी होती है उसी से नापा जाता है। File 100 एम एम से 450 एम एम तक पाई जाती है। 100 से 200 एम एम तक की जो file होती है वो फाइन कार्यों के लिए और 200 से 450 एम एम की जो file होती है वो बड़े कार्य के लिए प्रयोग में लाई जाती है और यह file 50 एम एम के डिफरेंस में उपलब्ध होती है।
Grade of file, file का ग्रेड के बारे में जानते हैं। file के फेस पर प्रति सेंटीमीटर में कटे हुए जाते होते उसी से file का ग्रेड डिसाइड किया जाता है। कुछ file के ऊपर आप महीन दांते देखते होंगे, कुछ में ज़्यादा रफ दिखते होंगे, तो ये उसी के हिसाब से ग्रेड होता है। ये अलग अलग ग्रेड में पाई जाती है, rough, bastard, second cut, smooth और डेड स्मूथ, इस तरह के file पाए जाते हैं ग्रेड के हिसाब से। कट ऑफ द file, कार्य के अनुसार file पर भिन्न भिन्न आकार के दांते कटे होते हैं, जिससे विभिन्न कार्य करने में आसानी हो जाती है। इस तरह से जो दांतों की लाइन होती है वो अलग अलग होती है, single cut, double cut, rasp cut और कर्व कट। तो उसके हिसाब से file का चुनाव करना पड़ता है। सेक्शन और shape of the file, इसमें अलग अलग आकार के file पाई जाती है, जैसे flat, half round, square, round, knife edge. तो ये कार्य के अनुसार आपको चुनाव करना होता है। अगर आपको स्क्वायर स्लॉट की घिसाई करनी है तो आपको square file का प्रयोग करना चाहिए। ट्रायंगुलर बनाना है तो triangular file का प्रयोग करना पड़ता है। तो इस तरह से ये चारों तरीके से उसका क्लासिफिकेशन किया जाता है। अब एग्जाम्पल के तौर पे हम देखते हैं, जैसे कि पहले दिया गया है hand file, second cut, double cut, 250 mm, इसमें चारों बातों का समावेश किया गया है। जैसे hand file है वो आपका शेप दर्शाता है, सेकंड कट उसमें ग्रेड, और double cut, cut of the file और file की लंबाई 250 mm। इस तरह से आपको जब भी file का चुनाव करना है या लेना है तो ये चारों बातें आपको बतानी पड़ेगी। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं इसी में, half round file, double cut, smooth, 200 mm। इसमें हाफ राउंड सेक्शन दिया गया है, उसमें दांतों की संख्या है वो डबल कट, ग्रेड आपको चाहिए स्मूथ और 200 mm। तीसरा और एक एग्जाम्पल देखते हैं, flat file, second cut, curved cut, 250 mm। जो कर्वर्ड कट file होती है वो हमेशा फ्लैट सेक्शन में पाई जाती है, इसीलिए ये फ्लैट सेक्शन ही आएगा इसमें। सेकंड कट जो है उसमें ग्रेड, और कर्वर्ड कट जो लाइन दांतों की जो लाइन के लाइनों की संख्या है वो कर्वर्ड कट और 250 mm है उसकी लंबाई। तो इस तरह से आपको ये file का क्लासिफिकेशन किया जाता है और आपको ये एग्जाम्पल के द्वारा बताया गया है। दोस्तों ये बात आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा। अब जानते हैं हम ग्रेड इंट्रोडक्शन के बारे में, उसका ग्रेड क्या होता है।
file के फेस पर प्रति सेंटीमीटर या प्रति स्क्वायर इंच में कटे हुए दांतों की संख्या को file का ग्रेड कहते हैं। आप देख सकते हो कि बहुत सारे file का अगर आप देखते हो बार कैसे तो उसमें दांतों की संख्या किसी में कम, किसी में ज़्यादा दिखते हैं तो वो प्रति सेंटीमीटर या प्रति स्क्वायर इंच में ही से ही उसका ग्रेड डिसाइड होता है। भिन्न भिन्न लंबाई की फाइलों पर दांतों की संख्या भी अलग अलग होती है। जो जो प्रति सेंटीमीटर दांतों की संख्या बढ़ती है तो जो टीथ होते हैं वो बारीक हो जाते हैं। इस प्रकार बारीक दांतों वाली file कम धातु काटने के लिए प्रयोग में लाई जाती है और मोटे टीथ वाले जो file होती है वो ज़्यादा मटेरियल काटने के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं। टाइप्स ऑफ ग्रेड, ग्रेड के हिसाब से file कौन से कौन से प्रकार है इसके बारे में अब हम जानते हैं। तो सबसे पहला है rough file, bastard file, second cut file, smooth file और डेड स्मूथ file. यह file के पाँच ग्रेड होते हैं। इनका हर एक का उद्देश्य अलग होता है, अलग अलग कामों के लिए प्रयोग में लाई जाती है। तो सबसे पहले अब हम जानते हैं रफ file के बारे में। इस ग्रेड की 100 से 450 mm की लंबी file में दांतों की जो संख्या होती है वो 4.5 से 10 प्रति सेंटीमीटर होती है। इस ग्रेड वाली file का प्रयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर मुलायम और अधिक धातु काटनी हो। सॉफ्ट मटेरियल और ज़्यादा मटेरियल, तेज़ी से मटेरियल हटाना है तो इस file का प्रयोग किया जाता है। बाद है बास्टर्ड file. इस ग्रेड की 100 से 450 mm लंबी file की दांतों की संख्या 6 से 18 प्रति सेंटीमीटर होती है। इस ग्रेड वाली file का प्रयोग प्राय वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर जॉब पर अधिक फिनिशिंग की आवश्यकता ना हो और शुरू से ही अधिक मटेरियल निकालना हो, तब इस file का प्रयोग किया जाता है। तेज़ी से जब मटेरियल हटाना होता है तो इस file का प्रयोग वर्कशॉप में बहुत ज़्यादा किया जाता है। अगला है सेकंड कट file. इस ग्रेड की 100 से 450 mm लंबी file में दांतों की जो संख्या होती है वो 11 से 21 प्रति सेंटीमीटर होती है। इस ग्रेड की file का प्रयोग अधिकतर फिटिंग शॉप में किया जाता है, जहां पर जॉब की साधारण फिटिंग करनी हो और उसे साधारण फिनिश प्राप्त करना हो तो इस प्रकार की file का प्रयोग वर्कशॉप में बहुत ज़्यादा किया जाता है। इस file से मटेरियल भी बहुत तेज़ी से निकलता है और फिनिशिंग भी अच्छी खासी पाई जा सकती है। अगला है स्मूथ file. इस ग्रेड की 100 से 450 mm लंबी file में दांतों की संख्या जो होती है वो 15 से 30 सेंटीमीटर प्रति सेंटीमीटर होती है। इस ग्रेड वाली file का अधिकतर प्रयोग जब आपको सेकंड कट file की अपेक्षा अधिक फिनिश करनी हो तब इस file का प्रयोग किया जाता है। इस file की सहायता से मटेरियल बहुत कम निकलता है लेकिन फिनिशिंग बहुत अच्छी आ जाती है, इसीलिए इसका प्रयोग फिनिशिंग कार्य के लिए वर्कशॉप में किया जाता है। अच्छी खासी फिनिशिंग प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं डेड स्मूथ file. इस ग्रेड की file हमेशा 100 से 300 mm तक की लंबाई में पाई जाती है और दांतों की जो संख्या होती है वो 28 से 35 प्रति सेंटीमीटर होती है। इस ग्रेड की file का अधिकतर प्रयोग जब में हाई लेवल की जब फिनिशिंग करना हो तब इस file का प्रयोग किया जाता है। इस file से अच्छी खासी फिनिशिंग प्राप्त की कर सकते हैं बिल्कुल, तो इस file का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, इस प्रकार हमने file क्लासिफिकेशन और ग्रेड के बारे में पूरी जानकारी ली है। उम्मीद है आपको ये समझ आ गई होंगी। ऐसी नए नए वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को ला-, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा और वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिएगा।